गुड मौनिंग और वेलकम तु ग्नायन मंजरी विद्यापीट दिजिटल प्लेटफॉर्म। आई मनिश्क लूत्रा इस गूंग टेक यूर ऊसी चैप्टर नंबर 5 स्टाफिंग। Students, in last lecture we have concluded the topic of organizing. Today we will take a new topic or a new chapter, staffing. अजे अपड़े नवा चाप्टर, staffing वीचे वाद करवानी चे. Staffing side मा राग, only staff. Staff वड़ थी तो अमें बदा परिचीत हशो. अजे school नो, अपड़े जे school मा बणिये चीए, येना staff members कोण चे? तो we teachers are and principal or trustees all are included as the staff members. तो अम बदा staff चीए नो, तो हमें business के अपड़ी school ने आगल कई रीते लई जावी, एक कोशिश माटे हमें सतत अने सतत प्रियतना करता रहता होई. एवी जरी ते, वुए हम कई शको के कोई पण company होई, तमारे तमारा parents ने business होई, तो एमा पण तमें जोई ले जो, के कोक ने कोक एक नानी दुका नशे, तो एमा एक बे जणा अचे, नोकरी है, के कोई बिजो, कोई मोटी company होई, reliance industry होई, तो निया हजारों लोकों job करता ह एवी जरी ते, बद्द अने बद्दी फिल्ड मा, मैं स्टाफ मेंबर्स आर, ने से, विदाउट स्टाफ, business cannot be run, तमारी पासे सारे वी मशिनरी चे, सारे वी वी बिल्डिंग चे, सारे वी capital चे, बट, यू डोजंट है उप्रोपर men to work, तो तमारी पासे स्टाफ मेंबर्स तो सुथाए, तो तमारू शरी सुका अमड़ाने, समय आउता तमारू जीव, वह हो जाए, तो एवी जरी ते, स्टाफ पण एक एक तमारी एसेट चे, विकेंद से, ये एक एवी एसेट चे, तो business, बिजनेस जे चे, एमा कोई पण, तमें, whether it you do a profession, you do a trade, you do a industry, और any other small shop, तो पण एमा तमें नाना मुटा कोक मानस ने तो नौकरी ए राकता, होई चे, तो जे नौकरी ए तमें जेने राको ही, they are your staff, तो ये तमारों स्टाफ चे, कोई इंडस्ट्री के, आपड़ें के, ये dehydration चला हो, तो निया 100-200 जना नौकरी करता हो, होई चे, मैनेजर्स, जे तो एक पर बहुत हो, पहला आपड़े जो ये इंट्रोडच्शन, आफ्टर इंडस्ट्री रिवलुएशन, इंडस्ट्री स्थाटेड, प्रोदक्शन ओने लार्ज स्केल, इनिश्यली देर वोज नो प्रोपर सिस्ट्म फोर प्रोडॉक्शन, शीस्ट्म ओफर अर्नी वावाती सूत यू तो के इंडुस्ट्रियल रिवयल्यूशन मा सूत यू तो के ऑटोमेटिक मशीन आवी गया अने अमा प्रोडक्शन अतलू बदू वदी गई उन्हें के अमा सूत यू के तमारू कोष्ट गटवा मढ़ी कोष्ट ओफ यूर प्रोड़क्ट डिक्रीज अबलोग्ती के प्रोड़क्शन मास्र प्रोड़क्शन बदू हैते छिवक दो मामाधी सूत यूरण का अने पांचना सिद्धा त्रण थे गया त्रण थावा थी बे रूपया कोस्ट गटी गई तो आरी त्यानू प्रोफिट वधियू तो सेम वे सुथियू के एमा दस जणा नी जरूर थी पहला एम्पलोईज नी निया मशिनरी जाओता एक जणा नी जरूर होते लोकों नी जरूर गटवा मढ़ी तो एमप्लाज शुथियू थे एम्प्लोई जणा एनू एक्स्वोटेशन थावा मेड जारे कोई वस्तू आपने है कबर चे इव और दिमांड इस लेस और शुपला इस प्लाई पॉर और फडॉर उनी प्रॉडट थावा मेडियू नी शूरूर थावा मे सप्लाइकरता दिमांड गटी गए तो सूथाइचे तो के तो के तमारे बोगवु पड़े के एक्स्प्लोइट थावु पड़े तो हियर सेम वे रे इंडुस्ट्रियाल रिवलिजेशन आयू पची एम्प्लोईजनु एक्स्प्लोइटेशन थवा लाग्यू जोहिए अट आपना स्चैप्ड घ नामिक मेंजर्व मेंजमेंट लीडर्स और इसक्प्लोई श्टाफ सकते एन्डवे अटी मशीन्ज पड़ेशन थाक्याल वाई जेवा तेवा मानसों राखवा लाग्यू पच्छी एने वागा खबर पडी जीएमेटक्ष्टेवा मानसों राखवा आपनों बिजनेस ने लॉंग्टम मा नुक्सानी जावे चे नफो न थी था तो आपने 10,000 मा जे मानस मलतो हो एने आपने पची इत्यार 5,000 मा राकी लिए जसाओ काई काम चुर मानस हो एने तो सुन थाए ए एउ काम पूरू आपी न शके बट जो ही 5,000 मानस तमने 4,000 पन का काम आपी देता होई चे तो आ फर्क होई चे पची एने मैनेजमेंट गुरूस जे बदे आताने एने खबर पड़ी के बाई आपने बले इंडेस्ट्रियल रिलुजेशेशन लाइवा अने आपने आपने ओटमेटिक मशीन स्पीट करना है गटला है के जे वा तेवा मानस ह होई चे एंपलोई चे एनी थी आपड़ू बिजनेस रहन कर शूना बट इन लॉंग रान इट इफेक्टेट था बिजनेस मैनी वेराइशन स्केम एवन लॉसी स्टारे तो के पच्छी एने कबर पड़ी के सारो स्टाफ तो पड़ी जरूर जिवस्तू अब बेस्ट परसन is also needed or we can say best person at a best place is been also necessary तो सारा मानस नी पण यहां जरूर छे ए उती होटले पची एने अनुपह उती हो के बाई नबड़ा मानसों ने लावी औने आपड़े बिजनेस ने भोग करूओ एनी करता सारा मानसों ने थोड़ो वधारे सेलरी आपी औने आपड़े एने एने घर तरीके के फैमेली मेंबर तरीके ट्रीके ट्रीट करिये तो यह बिजनेस ने गणों आगर लई जवामा कोशीश कर शे क्लियर दे ओल्सों रिलाइज देट मशीन डू नोट वर्क आटोमेटिकली बट एंप्लोई ऑप्रेट देम वाट यह से इंडुस्ट्रियाल रिविज देर नीड ओप्रेटर यहने मशीन ने चलावी सके एवो कोई मानस जोई ए तो एवो मानस जोई ए सुँँँआ अटले मशीन ओटोमेटिकली कोई दी श्टार नहीं था तमें इनी स्विच पाड़ त्यारे जी मशीन चलू थाशे एमा तमें इन्पूट आपशो त्यारे प्रोड्यूस कर शेनों आउट्पूट आउचे ने पेकिंग मा लाउचो तो जी चाल शे ए वगर इंपूट वगर कोई दिवस आउट्पूट आपशे नहीं बले यस दस जणा नी जरूरती निया आवे एक माणस नी चाली जैसे बट इनो ये मतलब नो थी के तमे एक जणा मा बद्धू तमारू पूरू करो बट त्या पड तमारे एक ओपरेटर एवो राकवानों के या दस जणा बरोबर काम करी शगे यू आज तो गेट बेस्ट ओपरेटर फॉर रनिंग यूर बेस्ट मशीन तो तमारू मशीन अटलू करोडो नू होई अने तमे एक नबलो ओपरेटर राकवा तो सू तशे इत्वुड कोश्ट यूर मशीन तो इत्व अमारो मशीन ने नुक्षा नी पहुंचाडवानी शक्या ताओ रही शक्या अटले आमा थी आपड़ें कई शक्या के सारो मानस राकवानी वदारे जरूर चे या बेस्ट ओपरेटर इस देर देन अनली यू के अनल दा बिजने और यू के अंडल दा मशीन क्लियर एज़े रिजल दे लिएलाइज देनीड फॉर साइंटिफिक सिस्टम फॉर एंप्लोईज रिकूर्मेंट सिलेक्शन एपोइंट्मेंट प्रोमोशन ट्रांसफर और ट्रेनिंग तो आब दू यू खबर पड़ी क्या भाई पहला तो य उसने स्टम चाल से एने खबर पड़ी तो खबर पड़ी एए रिते वर्क करवा मढ़िया वर्क करवा मढ़िया पची सू की दू के नम तू कि मशीन च काम करें पची यह बहान तके मशीन नहीं ऑप्रेटर वर अप्रेट्स दमशीं त्यारे इप्रोडक्शन था एठले आ चैनल सिस्टमいき पार सिलेग्शन नी रिकृूत्मेंट नी पोलीची अपना विए न्युऊ पोलीची स्टारे विच वससे इज सेड़ साइंटिफिक सिस्टम ऻॉपर एम्प्लोईयस रिकूत्मेंट इन सिलेक्शन पोलीचंवक च्णॉट्ट्स अप्रमोशन आंपवा र् निजरूर आट परौपर तेयारे त्यारे पड़ आपवा नी जरूर पड़े छे, clear so here we will start our point of staffing in staffing first point the function of staffing is also as important as other function of management function organization planning controlling functions of management we have discussed staffing I say that staff if your staff is proper then only your business will be run staff is not as equal as other or as important as other functions but it is the most important function of management other than others to beja bada karta pad aje staffing staffing che hi bija product ka bija bada je vasthu che planning organizing controlling any karta pad vada rekem to joe staff sarwa che as as I told you in last lectures before many lectures that you if you manage your employees your employees will manage your office to tamar khali kaam soo karwa nao je to employees nae manage karwa na chai you has to manage your employees and employees will manage your whole work to tamar khali tamar staff noo dhyan raqwa nao do satisfied staff tamarhi paas se hache to it is guaranteed that your business will go at a next point or it will give it get developed it is compulsory it is necessary mkishya ko to joe tamarho staff satisfied hashe to to tamen staff ne over and over kanadgarthi karta shoko kai pressure ma raktashoko to impossible nahi thay but staff ne tamen sach ho to then your business will be run fast now it is a process of development of individual to soo kaija staff ne tamen koi training aapo na selection appointment budu aapo nao training pao nao to training aapo nao work ni related work khabar pade yes he may be really familiar with that work but i'm our industry ma ke a jae job karwa jaya work system akhi alag ho hai shakke chahi to training dewa tisu thai to training dewa thi khabar pade he gets familiar that how working conditions are there to any development of individual can also be proper tamen jare nava nava ho to tiyare tamen nati khabar ke business kai rite challenge but tamen ema pachi jam jam brata jau chau meina varas 5 varas 10 varas thai and tamari salary pade anhe sate tamen deep knowledge regarding your work can also be got how it can be helped to eat tamarun development chai how it developed tamen satat ane satat bia ii tamara job ma dhyan dhi dhu tamen training properly the work proper kari tiyare tamarun ek individual development is been possible clear in the past human element was not given due importance as we discussed that he after he a nearby industrial regulation to industrial regulation i view to nam thai qa bhai machineries budu work kare chai employees nini na thi to there was less importance of employees exploitation was also too much done of employees the employees no exploitation satat ane khubaj tha tu tu to joe agar planning of business might have been done in the best possible manner and former formation of organization also might have been proper but if the selection and training of the personal is improper then the organization cannot be successful to to suke chai tamen best planning kariu saro organizational structure kariu ka bhai aapde linear method ke pachee organizational functional method ke hi tamen select karirane workplace na aarete work kariu baddu tamen best possible manner ma kariu but sara staff nio or we can say satisfy staff is not there then what will happen your project will not be successful to me saru plan karo cho saru organizational structure akubu karo cho baddu kar sho but a proper or good uh staff is not there then what will happen then your business or your project will not be successful tomorrow project successful thawana chances is a zero person tamare staff ashe to even i say further that planning kariu kariu big big industries ma to planning my general manager or board of debt they are all the also the employees or they are also the staff of the uh business organizational structure chai a maca coi chai to emma pan staff hoi chai to ajay pale tam행 saru business planning kariu promo shandha there but here we can say planning why k organizing controlling बदू यह पर करेंचे कौन अल्टिमेटली दस्टाफ मेंबर आर दूइंग ओल दीस एक्टिविटी यसों नो हाँ आब दू ए पोतेज करेंचे स्टाफ मेंबर जजा आब दा काम करेंचे तो जाजे आब तलू सक्सेस्पूल जैशकेचे क्लियर जो ही आगर्थ शक्सेस्पूल और्गेनाजेशेशन डिपेंद्स ओन दे एफिशेंसी एंड एटिटीटीड ओफ इट्स एंप्लोईज तो सुन कहीं चे तो सक्सेस ओफ बिजनेस कई रीते है चाले तो के एंप्लोईज जेचे इबिजनेस के एना वर्क ने कई रीते प्रेक्टीश करू आ बदू करू त्यारे तमने बेस्ट रिजल्ट मले तो एवी रीते एटिटीटीड ओफ दे एंप्लोईज इस नेसेसरी जो मारो एटिटीटीड वर्क प्रतिय सारो एशे तो आजे वू पन सक्सेसफूल थश अने मारो जे मां जोप करूचो ए बिजनेस फ्रम पढ़ सक्सेसफूल थशे पढ़ वू एटिटीड नेगेटीव एशे कवा आ इंडेस्टीड फर्म तो मने काई सारी सेलेरी नेत दे तो आपड़े कोई दिवस अगल आवानी के आपड़ु फर्म कोई दिवस अगल आवानी शक्यता नहीं एक जनारी वाद मत ओर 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 जो स्टाफ आरीते वी चार्शे तो आपड़ी एटिट्यूड जो खराब अशने बिजनेस प्रती है के आपड़ा जो प्रती आपड़ी खराब अशने तो तो देर इस गेरंटी धेट यूर फर्म केनाट बीगेट डेवलोप्मेंट और यूर इंडिविडियल डेवलोप्मेंट अल्सो इस नौट पेसेगल के तमें काई वस्तु नवी करता नदी यू डोसंट ट्राइट तू अंड़ी वस्तु जानवाज नती जो तमें नवी वस्तु जानशो नवी वस्तु माँ काक काम कर्षो त्यारेज तमें अगल आविशेको ओ इवगर तमें कोई दिवस अगल आवानी शक्यता राखता नई आजे बिजनेस मां के आपने जोग मां आपनी एटीटिूड के आओ चे इफ माइटिटिूड इस प् लुञव किया नवा प्रयोक करवा निकोशिष करूं के कही रिते हैं उन मारा फर्म ने कि आगल लाई शेको कही रिते हैं हूं इंडिविडियली विधारे डेफल अर्डेवलप थाहिशेको कही रिते हैं मारी efficiency से इंक्रीज करीश शकू तो आप दर पॉइंट्स जो हूँ ध्यान मा राखीश तो ज बिजनेस आगल आउशे जो आऊ बदू नेगेटिव लेश के बाई आ बिजनेस के आ जोब मा तो मने आएम नोट सेटिस्वाइड के हूँ सेटिस्वाइड थावा अदनत माकतो हूँ मा I always think him as a negative point when you negative जोई चारू business नूँ negative जोई चारू मारो attitude साव negative छे तो कोई दिवस जो तमें कोई पन जोब फेरा उसो के business सरू कर शो पर तमारो attitude negative रेशेन है तो there is no scope of development of your thing clear और your individual development और जहां तमें काम करता है शो त्याप पन ये business नो तमारा काम मा तो कोई development आऊ से नहीं है क्लियर जो ही आगर स्टाफिंग is an activity of maintaining relation with the employees of the organization तो स्टाफिंग सून चे मैं की दूने कि मने स्टाफ मारा जो ओनर हो या कोदी खी जाता हो कि मारा superior की जाता हो तो मारो relation नहीं साथ सारा नहीं हो प्लस मारो attitude खराब थी ये I am feel start negatively बूल तो जो मानस्तिक पढ़ता है तो ये प्लस एक बूल जाती पढ़ आजे ओनर ने करवी प्रबद डल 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 कोस्ट ऑफ बिजनेस तो ये बूल नहीं मोटी बूल होई तो जाती पढ़ करवी पड़े चे तो आउ बदू होए तो आजे एक स्टाफिंग नो महत्वा सूचे तो मेंटेनिंग इन रेलेशन विट्यूस तो ओनर एंपलोस नो रेलेशन तो थाइ बंद आल्सो श्टाफ श्टाफ तो इंक्रीज एनो रेलेशन कही डिते वदीश चाहरे ओर ग्राइजेशन प्रत्ती अबवाव कर आम मारोज बिजनेस चे इस फिर्म इस माइ दीस वर्क इस माइ माइ आ स्टाफ मेंबर्स आर माई फेमिली आवी इते वीचारे रिलेशन है नो वदारे यस इस दिस कें बी कॉल्ड अज प्रोफेशनल रिलेशन तमें जो वदारो तोज तमारों बिजनेस के तमारा जोब प्रतिय तमें 100% करीशको तमारों आई सूचे स्टाफिंग नो महत्व सूचे दा एक्टिवी आफ स्टाफिंग इस वाट तो मेंटेन इंक्रीश दरीलेशन बीटरीन एंप्लोइस और तमारी रिलेशन ओर्गनाइजेशन मां ते सारी थाये अन्य वधति रे इज महत्व ओर्गनाइजेशन अन्य एंप्लोइस वच्छे आजे रिलेशन वदे इज स्टाफिंग नो मेंट पोईंट हसे क applicable here so here we will conclude for today and next lecture we will see the concept of staffing and characteristic of staffing for today thank you very much and joined